Hello everyone, Sharde mathematics में आपका स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे chapter third uniform convergence of sequence and series of a function. इससे पहले मैंने चैप्टर सेकंड कराया है सीक्वेंस, उसकी playlist की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से जाकर देख लेना। पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा था सीक्वेंस के बारे में, वहाँ पर हमने रियल नंबर्स की सीक्वेंस के बारे में पढ़ा था, लेकिन अब हम यहाँ पर सीक्वेंस एंड सीरीज के बारे में पढ़ेंगे, वो भी हम फंक्शंस के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर जो हमारा सीक्वेंस होगा वो हमारे किसके होंगे, फंक्शंस के। प्रीवियस चैप्टर में हमारे जो सीक्वेंस थे वो हमारे रियल नंबर्स के थे। तो आइए अपने वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आइए, तो हमारी सबसे फर्स्ट हेडिंग है sequence of real valued function. Sequence क्या होता है, हमारा रियल वैल्यूड फंक्शन की सीक्वेंस क्या होती है। तो पहले इसकी थोड़ी सी डेफिनेशन देखते हैं, फिर इसको समझते हैं क्या कहना चाह रहा है ये। तो let f n be a real valued function on the interval I. अगर हमारा कोई एफ एन है वो हमारा क्या है, रियल वैल्यूड फंक्शन है, और वो किस पर डिफाइंड है, एक इंटरवल आई पर डिफाइंड है। कोई इंटरवल दे रखा है जिसे हम डोमेन भी बोल सकते हैं, डोमेन पर भी डिफाइंड कह सकते हैं उसे। For all positive integral values n, then f one f two dot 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 f n और एफ एन, ये वाला साइन है, ये सीक्वेंस का साइन होता है, is called a real valued function on I. ये क्या कहलाएगा, हमारा रियल वैल्यूड फंक्शन कहलाएगा आई पर। देखिए आप इसे समझिए क्या क्या कह रहा है ये। हमने पहले पढ़ा था, हमने प्रीवियस चैप्टर में सीक्वेंस पढ़ा था, वहाँ पर जो सीक्वेंस था वो हमारा रियल नंबर्स के सीक्वेंस था। कोई जैसे कोई सीक्वेंस आया वन अपॉन एन, ये हमारा सीक्वेंस है। तो यहाँ पर जो बनेगा हमारा कैसे बनेगा, one, one by two, one by three, हम एन के अलग अलग वैल्यूज पुट करते जाएंगे, natural numbers one by five, that that dash. तो यहाँ पर जो हमें मिल रहा है ये सीक्वेंस रियल नंबर्स का मिल रहा है। लेकिन अब जो हम पढ़ेंगे वो है हमारा sequence of function. वहाँ पर क्या होगा, जो हमारी सीक्वेंस होगी वो हमारी फंक्शंस की सीक्वेंस होगी। कैसे, यहाँ पर हम x और n दोनों को देखेंगे। यहाँ पर हमें क्या मिलेगा, x की जब हम वैल्यू पुट करेंगे, n की जब वैल्यू पुट करेंगे तो हमें मिलेगा, देखिए वन एक्स, वन पुट करेंगे तो x मिलेगा, टू पुट करेंगे तो x by two, x by three. तो ये क्या है, ये हमारे सीक्वेंस भी हमारा फंक्शन में आ रहे हैं। यहाँ पर देखिए नंबर्स से, लेकिन यहाँ पर एक ये फंक्शंस आ रहे हैं। x की अलग अलग वैल्यू के लिए भी ये अलग अलग बनते जाएंगे। अगर हम वन रखेंगे तो ये one, one by two, one by three, और हम टू रखेंगे तो टू, टू बाई टू, ऐसे ये चेंज होते जाएंगे। तो यहाँ पर जो हमको सीक्वेंस मिलेगी वो किसकी मिलेगी, फंक्शंस की। तो इसीलिए हम इसको क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे sequence of function. ऐसे ही सेम सीरीज है, series of function क्या हो जाएगा, Series of function जो सीरीज़ है वो हमारी इनको प्लस करके बनेगी। इन फंक्शंस जो सीक्वेंस है हमारी फंक्शंस की, जब हम इसको प्लस करेंगे x plus x by two plus x by three plus dot dot dash, ये क्या हो जाएगी हमारी Series of Function. यहाँ पर हम फंक्शंस को क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं। और जो सिंपल होता है वहाँ पर रियल नंबर्स को ऐड करते हैं, बट यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे फंक्शंस की सीरीज़ के बारे में, ठीक है। तो यही ये डेफिनेशन भी यही है, यहाँ पर हम फंक्शंस लेके चलते हैं। तो अब हम बात करते हैं series of real valued function की। If f n is a sequence of real valued function on interval I, then f1 plus f2 plus dash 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 plus fn is called a series of real valued function defined on I. This series is denoted by, इसको कैसे डिनोट करते हैं, सिग्मा एन इक्वल वन से लेके इन्फिनिटी एफ एन से, या फिर हम डायरेक्ट लिख सकते हैं इसको सिग्मा एफ एन। यहाँ पर जो एफ एन है वो क्या है, हमारा खुद एक फंक्शन है, ये फंक्शन से बनी हुई है, ठीक है। तो सेम है ये। अब हम बात करते हैं uniform convergence and pointwise convergence. इसको समझने से पहले आप कन्वर्जेंट वाला जो हमारा लेक्चर है उसको ज़रूर देख लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दो टाइप के हमारे कन्वर्जेंट होते हैं, क्या होता है uniform convergent and pointwise convergence. तो देखिए इनकी डेफिनेशन में एक माइनर सा डिफरेंस है, क्या है, सिंपल ये है। पहले हम बात कर लेते हैं Pointwise convergence की। देखिए Pointwise convergence क्या है हमारा, तो Pointwise convergence क्या है हमारा, let f n be a sequence of function defined on an interval I. The sequence f n is said to converge pointwise to function f on I if for every epsilon is greater than zero there exists a positive integer m such that. क्या कह रहा है ये, थोड़ा समझेंगे इसे कि हमारे पास कोई सीक्वेंस दे रखा है, फंक्शंस का सीक्वेंस है और वो डिफाइंड है इंटरवल आई पर। किसी आ, हमारा कोई इंटरवल दे रखा है ए से बी तक के लिए, उन सभी वैल्यू के लिए डिफाइंड है। तो सीक्वेंस हमारा कन्वर्स पॉइंट वाइज कब कहलाएगा, एक फंक्शन एफ पर, अगर वहाँ पर सभी epsilon is greater than zero के लिए एक पॉजिटिव इंटीजर एम एग्जिस्ट करना चाहिए। किस तरीके से करना चाहिए कि f n x minus f x का जो मोड है वो हमारा क्या हो, साइलन से छोटा हो। हमें इस तरीके के से एक एम मिलना चाहिए for all n is greater than and equal to m and x is belongs to I. यहाँ पर क्या होता है, एक एम एग्जिस्ट करना चाहिए हमारा, कैसे करना चाहिए कि f n x minus f x का जो मोड है वो साइलन से छोटा हो। और यहाँ पर क्या होता है, सबसे मेन बात है यहाँ पर, यहाँ पर जो हमारी एम है, ये वाली जो एम है, ये किस किस पर डिपेंड करेगी, हमारी एक्स पर डिपेंड करेगी और हमारी साइलेंट पर डिपेंड करेगी। यानी कि एक्स की अलग अलग वैल्यू के लिए जो Pointwise convergent है वो अलग अलग मिल सकता है। अलग अलग वैल्यू के लिए ये जो सीक्वेंस है हमारा अलग अलग पॉइंट पर कन्वर्जेंस हो सकता है। बट जो हम uniform convergence पढ़ेंगे उसमें क्या होगा, उसमें ओनली ऑन uniform convergence में ओनली ऑन जो हमारा m डिपेंड करेगा वो किस पर डिपेंड करेगा, हमारा साइलेंट पर, x पर डिपेंड नहीं करेगा। X की किसी भी वैल्यू के लिए क्या होगा, वो हमारा सेम ही होगा, सिर्फ एक ही पॉइंट पर क्या करेगा, कन्वर्स करेगा। बट यहाँ पर Pointwise convergent में क्या होता है, हमारा अलग अलग x के लिए अलग अलग पॉइंट पर कन्वर्स कर सकता है। ठीक है, तो देखते हैं uniform convergent, फिर अच्छे से दोनों को एक बार समझेंगे क्या कह रहे हैं ये। पहले यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस पे भी बात करते हैं थोड़ी सी। तो हेडिंग है हमारी uniform convergence. तो let f n be a sequence of function defined on an interval I, the sequence f n is said to be converge uniformly to function f on I if for every epsilon is greater than zero there exist a positive integer m such that f n x minus f x क्या है, क्या हो हमारा साइलेंस से छोटा हो उसका mod for all n is greater than and equal to m and for all x. क्या कह रहा है, ऊपर से तो सेम वही है, बट यहाँ पर हमारा क्या अंतर है कि जो हमारा m डिपेंड करेगा वो किस पर करेगा, ओनली ऑन हमारा साइलेंट पर डिपेंड करेगा, x पर डिपेंड नहीं करेगा। और Pointwise convergent में क्या हो रहा था, वो हमारा x और साइलेंट दोनों पर डिपेंड करेगा। तो सेम वही है, यहाँ पर भी हमारे एक m एग्जिस्ट करना चाहिए, modulus of f n x minus f x क्या हो हमारा साइलेंट से छोटा हो for all n is greater than and equal to m के लिए for x, for all x. तो यहाँ पर देखिए ये वाले जो एफ एक्स होता है ये क्या होता है, हमारी लिमिट होती है एक, ठीक है, जिस पर ये कन्वर्ज करता है। कन्वर्जेंट में भी आपने ये पढ़ा होगा, कन्वर्जेंट सीक्वेंस जो हमने पढ़ाए हैं उसमें भी ये टॉपिक है, तो उसी से है ये सेम। और एक और बात आप याद रखिए कि जो हमारा कन्वर्जेंट है, यूनिफॉर्म अगर हमारा कन्वर्जेंट है तो उसे हम Pointwise convergent भी बोल सकते हैं, क्योंकि वो अपने पॉइंट पर तो कन्वर्स कर ही रहा है, बट हमारा ये ज़रूरी नहीं है कि अगर वो हमारा Pointwise convergent है तो वो हमारा uniform convergent भी होगा, क्योंकि पॉइंट वाइज में तो हमारा अलग अलग पॉइंट पर कन्वर्स कर सकता है, बट यूनिफॉर्म में वो हमारा सिर्फ एक ही पॉइंट पर क्या करेगा, कन्वर्स करेगा। ठीक है, तो यहाँ पर सिर्फ डिफरेंस इतना है कि ये जो uniform convergent है इसमें ये जो वैल्यू है हमारी एक्स पर डिपेंड नहीं करेगी, और जो हमारा Pointwise convergent है उसकी वैल्यू एम की वैल्यू जो है साइलन और एक्स दोनों पर डिपेंड करेगी। तो एग्जाम्पल से समझते हैं। एग्जाम्पल है हमारा f n x equal one upon n x plus one, और जो x है वो हमारे किस इंटरवल पर डिफाइन है, हमारा ज़ीरो से वन के बीच में, ज़ीरो और वन हमारे इंक्लूड नहीं है, तो कैसे करेंगे इसे।
तो इसको सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले इसकी पॉइंट वाइज लिमिट निकालेंगे, क्योंकि अगर हमारे पॉइंट वाइज लिमिट हमें पता चल जाती है क्या है, तब हम इसे आसानी से बता सकते हैं कि हमारा यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट है या फिर पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट है। तो पॉइंट वाइज लिमिट कैसे निकालते हैं हम, देखिए। तो हमारी पॉइंट वाइज लिमिट के लिए क्या करेंगे हम, इसमें इस सीक्वेंस में क्या कर देंगे, एन टेंस टू इन्फिनिटी रख देंगे। तो point wise limit f x हमारा क्या आ जाएगा, limit n tends to infinity f n x, ठीक है। तो जब हम रखेंगे limit n tends to infinity f n x क्या है हमारा, one upon n x plus one. तो जब हम किसी भी वैल्यू के लिए रखेंगे, जीरो से वन के लिए जब हम वैल्यू पुट करेंगे तो देखिए क्या होगा, limit n tends to infinity हम क्या कर लेते हैं, एन कॉमन लेंगे तो x plus one by n, और जब वैल्यू पुट करेंगे ये क्या हो जाएगा, n tends to infinity one upon infinity x plus one upon infinity. One upon infinity क्या होता है हमारे पास, जीरो, ठीक है। तो इसकी जो लिमिट आएगी वो क्या आएगी हमारी, जीरो आएगी एक्स के हर पॉइंट पर। तो यानी कि हम यहाँ से ये तो कह सकते हैं कि ये पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट हमारा होगा, क्योंकि हमारी जो ये लिमिट आ रही है वो क्या आ रही है, ज़ीरो आ रही है। अब हम ये देखते हैं ये कुछ भी हो सकता है, पॉइंट वाइज कन्वर्ज भी हो सकता है या फिर हमारा यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट भी हो सकता है। तो चेक करते हैं इसकी वैल्यू से हम डिफाइन करेंगे कि ये पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट है या यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट है। तो क्या करते हैं, ये हमारा कैसे होगा, यहाँ से ये बात तो हो ही जाती है कि पॉइंट वाइज कन्वर्स तो होगा ही होगा। ये किस पर कन्वर्स हो रहा है, ज़ीरो पर हो रहा है। तो अब हमें ये चेक करना है कि यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट आएगा या नहीं। तो हेंस क्या लिख देंगे, hence f n converge point wise, किस पर कन्वर्स कर रहा है, ये ज़ीरो पर कर रहा है, to zero for all x, सभी एक्स के लिए जो हमारे इस इंटरवल में दे रखा है, इस इंटरवल के सभी एक्स के लिए ये क्या होगा, एफ एन क्या होगा हमारा, कन्वर्स करेगा पॉइंट वाइज। अब देख लेते हैं कि ये हमारा यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट है या नहीं। तो उसके लिए हमें क्या करना है, f n x minus f x निकालेंगे। तो let epsilon is greater than zero. ये अभी हम ये किससे प्रूव कर रहे हैं, इन्हें डेफिनेशन के थ्रू प्रूव कर रहे हैं। आगे यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट प्रूव करने के लिए काफ़ी टेस्ट हैं, एम एन टेस्ट और कई सारे एबल्स टेस्ट वगैरह हैं, तो उनसे हम करेंगे। अगर आपसे डेफिनेशन से पूछा जाता है तो आप इसी तरीके से करें। तो क्या होगा, तो कन्वर्जेंट के लिए हमारे पास क्या है, then for convergence ये देखिए क्या हो जाएगा, हमें क्या चाहिए, f n x minus f x. क्या चाहिए हमें, ये साइलेंस से छोटा चाहिए for all n is greater than and equal to m. ठीक है, तो अब देख लेते हैं कि x की वैल्यू किस किस पर डिपेंड करती है, तो इससे निकालेंगे हम। एफ एन एक्स, हमारा f n x minus f x कितना है, एफ एन एक्स कितना है हमारा one upon n x plus one, f x निकल कर आया है हमारा माइनस जीरो। ये क्या है, साइलेंस से छोटा, for all n is greater than and equal to m के लिए चल रहा है ये। अब क्या होगा, मोड से बाहर निकलेगा, यही हो जाएगा one upon n x plus one, silence से क्या होगा, छोटा होगा for all n is greater than and equal to m. आगे क्या होगा ये देखिए, अब हम क्या कर लेते हैं, ये हमारा क्या है one upon n x plus one है, तो one upon n x plus one का हम क्या कर लेते हैं, आप आसानी से बोल सकते हैं कि जो one upon n x plus one है वो हमारा क्या है, वन अपॉन एन एक्स से बड़ा है, सॉरी ये नहीं है, ये हमारा इससे बड़ा है। ये क्या है, one upon n x plus one हमारा वन अपॉन एन एक्स से छोटा हो जाएगा, साइलेंट होगा for all n is greater than and equal to m, क्योंकि हमें पता है एन एक्स प्लस वन क्या होता है, हमारा एन एक्स से बड़ा होता है। अगर हम इसको उल्टा करेंगे तो वन अपॉन एन एक्स क्या हो जाएगा, one upon n x plus one छोटा हो जाएगा वन अपॉन एन एक्स से। तो वही लिख दिया है, इसको लेके चलते हैं। वन अपॉन एन एक्स क्या है, लेस देन साइलन है for all n is greater than and equal to m के लिए। आगे उल्टा कर देंगे इसे हम, एन एक्स क्या हो जाएगा, one upon psilon for all n is greater than and equal to m. ठीक है, एक्स की वैल्यू चाहिए हमें, सॉरी एन की चाहिए, तो n is greater than one upon x psilon for all n is greater than and equal to m. तो अगर, और यहाँ पर एम क्या कर लेते हैं, हम एक पॉजिटिव इंटीजर चूज कर लेते हैं। If we take positive integer m, positive integer m, ऐसे क्वेश्चन हमने कई कर रखे हैं पीछे भी इसी तरीके से लेकर पॉजिटिव इंटीजर एम ले लेते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, m is greater than one upon x psilon for all n is greater than and equal to m. आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो एम की वैल्यू है ये किस पर डिपेंड करेगी, एक्स और साइलन दोनों पर ही डिपेंड करेगी। तो जब हमारी ये वैल्यू एक्स और साइलन दोनों पर डिपेंड करती है एम की, तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं, ये हमारा क्या नहीं है, uniform convergence नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ ये हमारा Pointwise convergent है। अगर हमारी ये वैल्यू सिर्फ और सिर्फ एक्स पर डिपेंड करती तो हम कह सकते थे कि ये जो वैल्यू है हमारी क्या है, Uniform convergent है, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं, सॉरी साइलेंट पर डिपेंड करती है, तो हम क्या कह सकते थे कि ये जो वैल्यू है हमारी यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट है। तो क्या करेंगे, द वैल्यू ऑफ एम किस पर डिपेंड कर रही है, the value of m depends, sorry depends on x and epsilon both, so this sequence is not is not uniform convergent, ठीक है। अब हम एक और एग्जांपल ले लेते हैं, वहाँ से और ये हो जाएगा एकदम कन-, देखिए एक और बात समझिए आप, अगर आपकी यहाँ पर ये जो लिमिट है, अगर आपकी यहाँ पर अलग-अलग आ जाती है, पॉइंट वाइज लिमिट अलग-अलग आ जाती है, तो वो पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट तो होगा, बट वहाँ से हमें ये कंफर्म हो जाएगा कि वो हमारा क्या नहीं होगा, यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट नहीं होगा, ठीक है। ये इतनी बात हमारी कंफर्म हो जाएगी कि अगर हमारी यहाँ पर जो वैल्यू होती है पॉइंट वाइज लिमिट की अलग अलग आती है, किसी पॉइंट पर अलग आती है और किसी पॉइंट पर अलग आती है, तो वहाँ से हम कह सकते हैं कि वो हमारी यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। और ऐसे केस में अगर सेम आती है तो ये ज़रूरी नहीं है वो हमारे यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट हो ही, ठीक है। आगे के एग्जाम्पल में देख लेते हैं। अब हमारा अगला क्वेश्चन है f n x equal x upon one plus n x, और एक्स की जो वैल्यू है वो क्या है हमारी ज़ीरो से बड़ी है, यानी कि जो हमारा इंटरवल है वो हमारा कहाँ से कहाँ तक है, ज़ीरो के इक्वल है और इन्फिनिटी तक है, एक्स की एक्स से बड़ी वैल्यू के लिए है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसकी पॉइंट वाइज लिमिट निकाल लेते हैं। पॉइंट वाइज लिमिट क्या है, तो एफ एक्स क्या होगा हमारा, एफ एक्स इक्वल होता है हमारा limit n tends to infinity f n x. तो limit n tends to infinity f n x क्या है हमारा, x upon one plus n x. ये क्या हो जाएगा हमारा limit n tends to infinity x, नीचे से हमारा एन कॉमन आ जाएगा और ये हो जाएगा one plus one upon n plus x. जब ये हो जाएगा तो वन अपॉन एन क्या होता है, वन अपॉन इन्फिनिटी इक्वल क्या होता है हमारा, वन अपॉन इन्फिनिटी क्या होता है, ज़ीरो होता है। तो जब limit n tends to infinity apply करेंगे तो एक्स की हर वैल्यू के लिए क्या हो जाएगा हमारा, ज़ीरो हो जाएगा एक्स की सभी वैल्यूओं के लिए, यानी कि ये हमारा पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट तो है ही है। अगर ऐसा है सेम सेम आता है तो पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट तो होगा ही होगा, लास्ट में पॉइंट वाइज तो निकल कर आई, निकल कर ही आएगा। अब चेक करते हैं हमारा यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट है या नहीं है। तो क्या करते हैं, पहले लिख लेते हैं hence f n converge pointwise to zero for all x is greater than and equal to zero. फिर क्या होगा ये, अब हम चेक करते हैं कन्वर्जेंट के लिए। तो let psi n is greater than zero be given कर रखा है, तो हमें क्या निकालना है, f n x minus f x निकालना है। इसका मोड क्या करना है, साइलन से छोटा for all n is greater than and equal to m. तो इसकी वैल्यू हमारी कितनी आएगी, एफ एन एक्स क्या हो जाएगा हमारा, x upon one plus n x, f x तो हमारा जीरो ही है for all psi n, for all n is greater than and equal to m. फिर क्या होगा हमारा, मोड से बाहर आएगा तो ये पूरा आ जाएगा, ये हो जाएगा, मोड से बाहर ही लिख लेते हैं direct, x upon one plus n x क्या है हमारा, साइलन से छोटा है for all n is greater than and equal to m. अब हम क्या कर लेते हैं, अब हम इसे उल्टा करके इस, इस तरीके से लिख सकते हैं, one upon n x upon x one upon psi n, ठीक है, for all n is greater than and equal to m. अब इसे अलग अलग तोड़ लेंगे, ये हो जाएगा हमारा one upon x plus, uh, x x cancel n is greater than one upon psi n for all n is greater than and equal to m. यहाँ पर ये इस साइड चला जाएगा, ये हो जाएगा one upon psi n minus one upon x for all n is greater than and equal to m. आप देख सकते हैं जब ये हमारा वन अपॉन साइलन में से हम वन अपॉन एक्स कुछ माइनस कर रहे हैं, यानी कि ये जो एन है वो हमारा वन अपॉन साइलन से भी क्या होगा, बड़ा होगा। हम इस तरीके से भी तो लिख सकते हैं इसे कि वन अपॉन साइलन जो है वो हमारा बड़ा है one upon psi n minus one upon x से, तो डायरेक्ट हम इस वाली लाइन को भी तो लेकर चल सकते हैं। तो n is greater than one upon psi n for all n is greater than and equal to m. Let us take positive integer m, take positive integer m, ये क्या हो जाएगा, m is greater than one upon psi n for all n is greater than and equal to m and for all x। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो m की वैल्यू है वो किस पर ओनली ऑन डिपेंड कर रही है, हमारी वन अपॉन साइलन पर। तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं कि जब हमारी m की वैल्यू सिर्फ और सिर्फ साइलन पर डिपेंड करती है तो जो हमारा सीक्वेंस होता है वो क्या होता है, हमारा uniform convergent होता है। तो क्या लिख देंगे, hence the sequence is, the sequence is uniform convergent.
ठीक है, तो आई होप आपको, आप सभी को यहाँ तक समझ में आया होगा। आगे के लेक्चर्स में हम डिस्कस करेंगे uniform convergent प्रूव करने के लिए कुछ टेस्ट हैं, जैसे एम एन टेस्ट है। तो अगर आपको मेरी वीडियो आगे भी ऐसे ही देखनी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching.